लिखित परीक्षा पास की, दौड़ निकाली, मेडिकल क्लियर किया, मगर फिर भी 4 साल बाद भी नौकरी का इंतजार। आज बात देश के ऐसे ही नौजवानों की जो न्याय मांग रहे हैं, न्याय के लिए दर दर भटक रहे हैं। जी मैं बात कर रहा हूं SSC GD 2018 के अभ्यर्थियों की। आखिरकार कौन है ये, कौन है ये युवा और क्यों बार-बार इनका जिक्र होता है, फिक्र भी होती है, मगर फिर भी न्याय नहीं मिलता। क्या है वो विवाद जिसकी वजह से अटकी लटकी और भटकी है इनकी भर्तियां, और क्यों गोदी मीडिया इस आंदोलन को दरकिनार कर देता है? बुरा मत देखो, बुरा मत बोलो, बुरा मत सुनो, लेकिन गोदी मीडिया ना दिखाता है, ना बोलता है, ना सुनता है। ये बोलते हैं वर्दी दो या फिर अर्थी दो, लेकिन हमारे देश की मीडिया को दिखाई नहीं देता। क्या करें, वो खुदाई में व्यस्त है। खैर, यह मामला जो नागपुर से लेकर दिल्ली तक सुर्खियों में रहा, मंत्री से लेकर सांसद तक ने इसे जायज माना, मगर फिर भी आज तक न्याय के लिए लड़ाई जारी है। अभ्यर्थियों की मांग है कि उन्हें सेना में नियुक्ति दी जाए। वो परीक्षा पास कर चुके हैं, दौड़ निकाल चुके हैं, मेडिकल फिट हैं, सरकार के पास पद भी खाली है। अब फिर सवाल ये कि जब सब कुछ सही है तो फिर पेच कहां फंसा हुआ है? चलिए एक एक करके सिलसिलेवार तरीके से आज इस भर्ती का जिक्र हम करेंगे। सबसे पहला सवाल ये कि भर्ती कब निकली। एक एक करके पूरा सिलसिलेवार तरीके से मैं आपको समझाऊंगा कि विवाद क्या है, कैसे इन नौजवानों के साथ अन्याय हुआ। मामले की शुरुआत होती है जब विज्ञापन निकलता है। विज्ञापन कब निकला, तारीख आपके सामने, 21 मई 2018 को विज्ञापन निकला। भर्तियों की संख्या वो भी आपके सामने, 54,000 विज्ञापन निकालते वक्त। ध्यान रखिएगा, ये भर्तियों की संख्या जो 54,000 जिसका जिक्र मैं कर रहा हूं, जिसके आंकड़े मेरे पीछे आप देख रहे हैं, ये विज्ञापन निकालते वक्त ये आंकड़े थे। और भर्ती की संख्या फिर बढ़ जाती है, कितनी होती है, 60,210। अब कहां कहां होनी थी ये भर्तियां, अब वो भी आपके सामने है। सीआरपीएफ, बीएसएफ और साथ साथ सीआईएसएफ, एनआईए और असम राइफल्स में ये भर्तियां होनी थी। अब दूसरा सवाल यह खड़ा होता है कि कब और कितने फॉर्म भरे गए। यह महत्वपूर्ण सवाल है, इस आंकड़े को ध्यान से देखिएगा। 21 जुलाई 2018 से 20 जुलाई 2018 तक कुल बावन लाख बीस हजार तीन सौ पैंतीस अभ्यर्थियों ने फॉर्म भरा। यह आंकड़ा आपके सामने। अब अगला प्रश्न आपके दिमाग में यह होगा कि कब हुई यह परीक्षा। अब उसका आंकड़ा भी देखिए। फरवरी 2019 में लिखित परीक्षा हुई।
तीस लाख इकतालीस हजार दो सौ चौरासी अभ्यर्थी इस परीक्षा में शामिल होते हैं और 22 लाख अभ्यर्थी परीक्षा देने ही नहीं जाते। लिखित परीक्षा के बाद क्या होता है, यह भी सवाल है और उस सवाल का जवाब देखिए। लिखित परीक्षा के बाद होता यह है कि पांच लाख चौवन हजार नौ सौ तीन अभ्यर्थियों को अगस्त 2019 में बुलाया जाता है। किस लिए बुलाया जाता है वो भी देखिए, फिजिकल परीक्षा के लिए उन्हें बुलाया गया और परीक्षा में सिर्फ 5 किलोमीटर की दौड़ थी। फिजिकल परीक्षा में तीन लाख तिरासी हजार आठ सौ साठ छात्र शामिल हुए और एक लाख पचहत्तर हजार तीन सौ सत्तर अभ्यर्थियों ने फिजिकल को पास कर लिया, एक लाख पचहत्तर हजार से ज्यादा। अब सवाल यह खड़ा होता है कि फिजिकल परीक्षा के बाद क्या हुआ। फिजिकल परीक्षा के बाद जनवरी 2020 की तारीख आती है जब अभ्यर्थियों को मेडिकल के लिए बुलाया जाता है। यह एक प्रक्रिया है जो मैं आपको बता रहा हूं। मेडिकल में कुल मिलाकर कितने अभ्यर्थी पास हुए? एक लाख नौ हजार। अब इस आंकड़े को बिल्कुल ध्यान से देखिएगा। मेडिकल में एक लाख नौ हजार अभ्यर्थी पास हो गए और यहीं से ही मामला फंस गया, क्योंकि मैंने आपको दिखाया था कि एसएससी के पास पद थे साठ हजार दो सौ दस, साठ हजार दो सौ दस पद थे और पास होने वाले अभ्यर्थी कितने हो गए? उनचास हजार से ज्यादा, और भर्ती रुक गई। वाजिब है, पद थे साठ हजार आप कहेंगे, और अभ्यर्थी पास हो गए एक लाख नौ हजार। कहानी में ट्विस्ट आता है। ट्विस्ट क्या आता है वो भी देखिए। जब 21 जुलाई 2020 को कट ऑफ निकलता है, इसे बदल दिया जाता है। एक लाख नौ हजार मेडिकल फिट अभ्यर्थियों में से पचपन हजार नौ सौ बारह अभ्यर्थियों को नियुक्ति दे दी जाती है। यानी पहले से जो तय सीटें थी उससे भी चार हजार दो सौ अट्ठानवे सीटें कम कर दी जाती हैं इसी आंकड़े के मुताबिक। यहां से अभ्यर्थियों ने प्रदर्शन शुरू कर दिया। विपक्ष ने सरकार से सेना में खाली पदों की संख्या पूछी। अब एक और दिलचस्प आंकड़ा मैं आपके सामने रखने जा रहा हूं। विपक्ष ने सरकार से पूछा कि सेना में खाली पद कितने हैं, तो 21 मई का यह जवाब देखिए। 21 मई 2020 को जवाब देने के लिए केंद्रीय गृह राज्य मंत्री नित्यानंद राय खड़े होते हैं और उन्होंने क्या कुछ बताया, अब वो आंकड़ा और बयान मैं आपके सामने रख रहा हूं।
उन्होंने बताया कि सेना में इस वक्त एक लाख ग्यारह हजार तिरानवे पद खाली हैं। कितने? एक लाख ग्यारह हजार तिरानवे पद खाली हैं। उन्होंने विभाग के आधार पर जो बताया वही आंकड़ा मैं आपके सामने रख रहा हूं। बीएसएफ में जैसे उन्होंने बताया कि 28,926 पद खाली हैं। सीआरपीएफ में कितने? 26,506 पद खाली हैं। सीआईएसएफ में कितने? 23,906 पद खाली हैं, वो खुद ही बता रहे हैं। और एसएसबी में कितने? 18,693 पद। आईटीबीपी में 5,784 पद और असम राइफल्स में 7,328 पद खाली हैं। यह बयान है। यकीनन केंद्रीय मंत्री ने जब आंकड़े रखे होंगे तो ये जो अभ्यर्थी धरने पर बैठे हुए हैं, जो आंदोलन कर रहे हैं, जो उम्मीद लगाए हुए हैं, उनकी उम्मीदें एक बार फिर से पंख ले रही होंगी कि नौकरी मिल जाएगी। मंत्री जी स्वयं बोल रहे हैं सदन में खड़े होकर, तो नौकरी मिलनी तय है। अब अभ्यर्थियों का आंदोलन जुलाई 2020 से जो शुरू होता है वो अब तक चल रहा है। जगहें बदल जाती हैं। इस दौरान तिरंगा यात्रा निकलती है, विपक्ष के नेता मंच पर आते हैं, मगर हासिल कुछ नहीं होता। ना मीडिया कवर करता है, ना इनके दर्द को समझा जाता है। 2020 में केंद्रीय मंत्री सेना में 1 लाख से ज्यादा पद खाली होने की बात कहते हैं। 2 साल बीत जाते हैं, पद खाली रहते हैं, भर्ती को 4 साल बीत गए। लेकिन मेरा सवाल जो अब खड़ा हो रहा है, उस सवाल का जवाब ना तो सरकार के पास है और ना ही सिस्टम बनाने वालों के पास। सवाल इतना भर की भर्ती के भरोसे जो ये युवा आज भी घर पर बैठे हुए हैं, आंदोलन कर रहे हैं, मांग कर रहे हैं, न्याय की गुहार लगा रहे हैं, इसमें से अधिकतर ओवरेज हो गए हैं। अब वो किसी भी भर्ती के लिए लायक नहीं है। ऐसे में अगर सरकार थोड़ा सा लचीला रुख अपना ले तो इनका भी भला हो सकता है। अभी तक अभ्यर्थी सड़क पर हैं, लेकिन उन्हें उम्मीद है एक दिन नियुक्ति जरूर मिलेगी। लेकिन क्या मिलेगी? मैं भी नाउम्मीद नहीं हूं, आप भी मत होइएगा। वो सुना है ना आपने, हम होंगे कामयाब एक दिन, हम होंगे कामयाब एक दिन। एसएससी पद वालों से यही कहूंगा चलते चलते। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।